नमस्कार आपके लोग प्रियेशो वीकेवी स्पेशल में आपका आप बहुत बहुत स्वागत हैं वीकेवी स्पेशल में बात करते हैं नापूर शहर के मौसम की जिसने नापूर को ठंड के मामले में समुचे विदर्ब के जिलो को पीछे छोड़ दिया है ऐसा लग रहा है सर्दी नापूर में कहर ढारी है हाड कबाती ठंड ने जिन जोड के रखा है नापूर में पारा 7.8 डिग्री सेलसियब पर आ गया है चो विदर्ब में नापूर को सबसे कूल बना रहा है बिते 24 गंटे में 5.6 की गिरावट देखी गई है शनिवार से अचानक बड़ी ठंड पर हमने मौसम विबा के मिस्टर शाहू सर से बात की सर नापूर के खंड शनिवार से अचानक से बढ़ गई है पहले कल तो साथ दशम रखी परसो तो साथ दशम रखी और आज पाच दशम शे अज देग्री सेलसियस तक पौच गई है इस पर क्या करेंगे आप कि अजें क्यों तरह कि ओन के खंड दू है और अजर अजे पाच रहने की शंभाव है कि अब्ली गरढा है तुंकि थान्ड ऑड हरा ने की अच्छ खंड पार बार है उसके कारण अब ही जो है फंद कंटिन्यू रहे लिए दो दिन उसके पास पे थोड़ी विंचेंज होगी तो तेंपरेचर मिनिमुम बढ़ेगा इसल ने ने जो है फिर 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 ने जो है रहे और कोड वर्मिंग अटिन्यू रहेगी और कोल्ड वार्निंग इसल रहे ज़िए ज़े उसके जब से जागा ठंडा समय जो होता है वो हुटा है दिसंबर के लास्ट दो वीक और जैन्वरी के फर्स्ट वीज़गे जब से थंद जो है अभी इसी समय पीक महता है और यह जो ठीक है लिकिन इस्वाल पाढ़ी है जिए पढ़ने चीजिए है उन्यू पाढ़ने ची त्टीक ठीक और सर जन्ता से अपिल करना चाहेंगे अप क्योंकि हम आपने बहुत से लोग देखिए जो शनीवार से एकडम से बीमार पढ़ रहे है खासी जुकाम यह सब शुरू हो गया सर तो जन्ता से क्या आप क्या आप पिल करेंगे ज़रूरी है जरूरी है क्योंकि तो शहर में ठंड कुछ दिनों तक ऐसे ही रहने वाली है जनता को बड़ी सर्दी से तकलिफ हो रही है नापूर में अचानक बड़ी ठंड से लोगों की भी इट स्वेटर की दुकानों पर उमड पड़ी अचानक बड़ी से अभी पाच दिगरी उस पर क्या कहेंगे अब सर अभी तो थंड बहुत चल रहे हैं पहले से जादा बहुत कया बहुत चल रहे है भी बहुत मतलब बाहर नहीं निकल सकते थंड़ी में और गरमी रही तो जादा थंड़ी लगते हैं धूफ की जादा ज़रोत है प्रदेश के लोग है अपने को यह टेंपरेचर इतना जेलना कटीन हो जाता है क्योंकि अपने को हैवीड नहीं रहती है तु आपने को हैविड नहीं रहे हैं तो अफने को फोट्य करिंद Figaro साहर हैं कर लेंगे वड़ trap में अपने कुछ नहीं होंगा पथम्रद से बचना इल्ले ज़रूर है कि आपना जो ब्लाड वह पहले भी थोड़ा सा गाडा हो गया है हर एक इंसन का अभन कभी चेक नहीं करते और इसमें ये कम लो टेमपरेचर में यदि अपना फून जमा हो जाता है क्लाटिंग हो जाता है तो उससे अपने हेल्थ में पैरलिस टाइप कोई श्टोक आ सकता है यह सब उसके एफेक्ट तो अपना इतना डाउन टेमपरेचर सब्सक्राफन ने कभी जैन किया नहीं देखा नहीं और इससे डाउन होने वाला इसा ब्रूट करस्ट निया कैसे क्या मतलब थंडी बढ़ गई है तो थंडी बढ़ी है वह इसाफ से इनके रेड भी बढ़े है तो उसके कारण पब्लीक भी ज्यादा है और अच्छा बिज अच्छा रहता है और अच्छा रहता है तो आप उस पर क्या कहेंगे आपकी मतलब बिक्री बढ़ी है सेल्स बढ़ा है बढ़ा है विपकल दो दिन से फोड़ा शेल ज्यादा बढ़ गया थंडी पासना मजे सगयत पहले था अमी करोना पासना रखे रक्षा करना को आप जगता है तैवे मास आमी है इसमें मास घाला सेनेटाजर वापरा तुमी वारा मुबार बस से सगयता सांग उपले आनी कम तो थंड में अपना बहुत-बहुत ख्याल रखे कर दो दो कर दो है झाल झाल